नमस्कार, मैं हूँ शेफाली और आज की खास बातचीत में हमारे साथ हैं वंदना मार्तंड त्रिपाठी। वंदना जी राजनीति से वाबस्ता हैं, प्रवक्ता हैं भाजपा की। वंदना जी से सबसे पहला सवाल अपन ये करेंगे कि वंदना जी राजनीति क्यों?
देखिए, मुझे ऐसा लगता है कि जो पढ़े लिखे लोग हैं, अगर वो राजनीति में आएंगे तो बहुत कुछ अलग कर सकते हैं, इनोवेटिव कर सकते हैं, अपने जो स्मार्ट आइडियाज़ हैं वो ला सकते हैं। इसीलिए मैंने राजनीति को चुना। मैं संगठन परिवार की बेटी हूँ, बचपन से संगठन को देखती आई हूँ, संगठन शैली पे चलती आई हूँ और इसीलिए जो संगठन प्रेम है वो मेरे अंदर हमेशा से था। और कहीं ना कहीं कहते हैं ना कि जो हमारी जड़ें होती हैं उससे आदमी दूर नहीं रह पाता, तो राजनीतिक जड़ें हैं मेरी और इसीलिए मैंने अंत में राजनीति को ही अपना सब कुछ मानकर चुन लिया।
वंदना जी शासन से लेके प्रशासन तक संबंध रखती हैं। परिवार जो ससुराल है वो पूरा प्रशासनिक अधिकारियों से भरा हुआ है और मायका पक्ष जो है वो सब राजनीति से जुड़े हुए लोग हैं। काफी लंबे समय तक आपके पिताजी जिलाध्यक्ष रहे हैं, क्या रहा उनके संग वाक्य जिलाध्यक्ष बनने का?
मेरे पिताजी संघ के सेवक थे और मेरी माताजी ने संगठन के लोगों की बहुत सेवा करी है, भोजन से लेके, भोजन व्यवस्था से लेके उनके रोज़मर्रा की जो ज़रूरतें थी, मेरे माताजी पिताजी ने हमेशा उसके, उसका ध्यान रखा। हमारे घर पर हमेशा संगठन के प्रचारक, संगठन मंत्रियों का आना जाना बना रहता था और इसीलिए हमें एक संघ से विशेष प्रकार का लगाव है। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ आप जानते हैं कि राष्ट्रवाद के लिए कार्य करता आया है, तो हमारे पिताजी को राष्ट्र से बड़ा प्रेम रहा है हमेशा से। उसके बाद जब वो कार्य कर रहे थे, सेवा का कार्य कर रहे थे, उसी बीच में माननीय जितेंद्र लटोरिया जी भाई साहब, जो आज कैबिनेट मंत्री दर्जा खादी ग्रामोद्योग के अध्यक्ष हैं, उन्होंने आदेश किया कि वो संगठन मंत्री थे हमारे शहडोल जिले के, उन्होंने आदेश किया कि आपको जिला अध्यक्ष के रूप में शहडोल की कमान संभालनी है। और चूंकि मेरे पिताजी का आदिवासियों से बड़ा लगाव था, बड़ा, बड़ी आत्मीयता थी, बड़ा प्रेम था, क्योंकि वो जो हम, मेरे पिताजी एक बिजनेसमैन थे और उनका जो भी काम धंधा था वो शहडोल के ट्राइबल बेल्ट में ही था, तो आदिवासियों से जुड़े हुए व्यक्ति थे और बड़े ज़मीनी स्तर के व्यक्ति थे। आदिवासियों के बीच में जाना, उन्हें गले लगा लेना, उनकी सारी समस्याएं सुनना,
तो ये सारे, ये सारे जो हैं राजनीति के गुण जो हैं वो आपको आपके पिताजी से मिले।
हाँ कह सकते हैं बिल्कुल उनसे ही मिले हैं और उन्हीं का आशीर्वाद है जो आज मैं यहाँ बैठी हुई हूँ। अगर मेरे पिताजी भारतीय जनता पार्टी की सेवा करते थे तो ये मेरा भी दायित्व बनता है, फ़र्ज़ बनता है कि उनके सपने को मैं पूरा करूँ। आज मेरे पिताजी स्वर्गवासी हैं और बस उनके सपने को पूरा करने के लिए मैंने भारतीय जनता पार्टी का दामन थामा है, क्योंकि बचपन से मैंने भारतीय जनता पार्टी को जाना है, पहचाना है और माना है और संगठन शैली में मैं जी हूँ।
महिलाएँ आगे बढ़ रही हैं, अपनी पहचान बना रही हैं। और वंदना जी, आपकी एजुकेशन भी बहुत हायर लेवल की है। पहले तो आप हमारे दर्शकों को बताइए, क्योंकि लोगों में ये गलतफहमी होती है कि कुछ नहीं कर सकते तो राजनीति करना शुरू कर दीजिए, लेकिन वंदना जी ने अपनी एजुकेशन कंप्लीट की, बहुत सारी डिग्रियां हासिल की, उसके बाद वो राजनीति में आई हैं। तो राजनीति में पढ़े लिखे लोगों की आवश्यकता ज़्यादा है। तो वंदना जी, क्या क्या आपने डिग्रियां हासिल की हैं?
देखिए, सबसे पहले शेफाली जी, मैंने इंजीनियरिंग किया है इलेक्ट्रिकल से। उसके बाद मैंने विश्व की सबसे बड़ी जो मल्टीनेशनल कंपनी है IBM India private limited, वहाँ पे एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर के रूप में सर्व किया है साढ़े छः साल तक। उसके बाद मेरी पुत्री का जन्म हुआ और मैंने मैटरनिटी ब्रेक लिया। मैंने उसके बाद चूँकि मैं ब्रेक पे थी और मुझे निरंतर अभ्यास और पढ़ने की आदत थी, तो मैंने बीएड किया। पुणे में मैं रहती थी, उसके बाद मेरा भोपाल आना हुआ कुछ पारिवारिक कारणों से, मेरा ससुराल भोपाल में है। यहाँ पे आने के बाद मैंने बीएड करने के बाद बीए साइकोलॉजी किया, एमए साइकोलॉजी किया और अभी मैं रिसर्चर हूँ, पीएचडी स्कॉलर हूँ। तो मुझे ऐसा लगता है कि जो ये जीवन है ये हमेशा निरंतर, हमें जीवन में निरंतर अध्ययन करते रहना चाहिए, कुछ नई नई चीज़ें पढ़ते रहना चाहिए।
ये तो bjp के हर कार्यकर्ता की बेहद खास बात है कि वो अध्ययन नहीं छोड़ते।
ये bjp के या कांग्रेस किसी के भी अगर नेता हैं, अध्ययन अवश्य करना चाहिए, क्योंकि हम जितना अपने आप को अपडेटेड रखेंगे, विश्व में क्या हो रहा है, देश में क्या हो रहा है, उतना ही अच्छे से हम कार्य कर पाएंगे।
वंदना जी, आपने, आप सॉफ्टवेयर इंजीनियर रही हैं, आपके जो हस्बैंड हैं वो भी इंजीनियर हैं, सॉफ्टवेयर इंजीनियर हैं, वो भी सॉफ्टवेयर इंजीनियर, आप भी सॉफ्टवेयर इंजीनियर, फिर अचानक से राजनीति में आपका आ जाना, परिवार पूरा पुलिस डिपार्टमेंट से भी आपके परिवार के लोग आते हैं, तो कहीं रोका या टोका कि भाई राजनीति के उस पर मत जाओ, या फिर आपको प्रोत्साहन मिला?
जी। इस मामले में मैं बहुत भाग्यशाली हूँ शेफाली जी, क्योंकि मेरे जो पतिदेव हैं वो साक्षात राम का अवतार हैं। आज की धरती पे उन्हें राम का अवतार ही कह सकते हैं, क्योंकि उन्होंने हमेशा मुझे उड़ने के लिए पंख दिए हैं। उन्होंने, अगर आज मैं इतनी पढ़ी लिखी हूँ और राजनीति में हूँ तो घर से मुझे सपोर्ट होगा, इसीलिए हूँ। और मेरे पतिदेव ने हमेशा कहा कि जो तुम्हें अच्छा लगे वो तुम करो, जो रास्ता तुम्हें सही लगे उस पर तुम चलो। तो मेरे परिवार से तो मुझे हमेशा सपोर्ट रहा है। हाँ, ये कह सकते हैं कि भारतीय जनता पार्टी में आने का एक विशेष कारण ये रहा है कि मेरे भाई भी युवा मोर्चा के जिला अध्यक्ष हैं शहडोल के, उन्होंने मुझे मोटिवेट किया। उन्होंने कहा कि जब पिताजी ने भारतीय जनता पार्टी के लिए कार्य किया, मैंने किया, तो तुम्हें भी करना चाहिए, क्योंकि तुम में एक कुशल नेता के सारे गुण दिखते हैं, एक अच्छी नेता बन सकती हो, तुम में नेतृत्व नेतृत्व की क्षमताएं बहुत हैं, क्योंकि मैं मैनेजर रही हूँ। तो बस मेरे भाई का ही इसमें सबसे बड़ा हाथ है और मेरे पतिदेव का। उन लोगों के मोटिवेशन से ही मैं आज यहाँ हूँ, यहाँ बैठी हूँ।
एक परिवार है आपका, बच्ची भी है आपकी, वो जिम्मेदारी है, तो सारा मैनेज हो जाता है।
जी।
देखिए, जब महिलाएं चांद तक जा सकती हैं तो बच्चा संभालना, चूल्हा चौका करना और राजनीति करना सब कुछ संभव है, सब दाएं हाथ का खेल है।
तो बच्चा तो संभाल ही सकते हैं। <laughs> ये सब दाएं हाथ का काम हो गया। <laughs>
और एक बात है कि नारी में अपार क्षमताएं हैं।
अच्छा, नारी की अपार क्षमताओं, क्षमताओं से मुझे एक चीज याद आती है कि आपके प्रधानमंत्री narendra modi जी ने और सभी ने मिलकर 33% महिलाओं का कोटा लाने की बात की है।
उसके लिए तो मैं अपने माननीय प्रधानमंत्री जी का साधुवाद करूंगी, अभिनंदन करूंगी, क्योंकि अगर नारी शक्ति का मान किसी ने बढ़ाया है तो वो ज़रूर हमेशा इतिहास में नाम अंकित रहेगा माननीय मोदी जी का।
लेकिन वंदना जी, आप एक महिला हैं, मैं एक सवाल करूंगी कि आधी आबादी महिलाओं की है तो 50% क्यों नहीं? और फिर प्रतिशत की जरूरत क्या है, बराबर का अधिकार क्यों नहीं?
देखिए शेफाली जी, जैसा मैंने आपसे कहा कि स्मार्ट अपडेशंस होते रहना चाहिए, हमें अपने आप को अपडेटेड रखना चाहिए। तो शुरुआत तो हुई, कम से कम इस पर चर्चा हुई, बिल प्रस्तावित हुआ। मैं मानती हूँ परिसीमन जनगणना जैसी कुछ टेक्निकलिटीज़ हैं, ईश्वर चाहेगा तो ज़रूर होगा। तैंतीस परसेंट के बाद हम पचास पे भी चाहेंगे। अगर
मतलब कहीं अगर हम 33% हैं तो अभी भी हम थोड़ा सा पिछड़े हुए हैं, क्योंकि हम 50% का अधि-, 33% का अधिकार भी मांगने के बाद मिलता है, 50% का हक नहीं मिल पा रहा। कहीं ना कहीं महिलाओं में अभी भी पिछड़ापन है। आप जैसी कुछ महिलाएं अगर पढ़ी लिखी आएंगी तो जाहिर सी बात है कि वो 50% क्या उसके ऊपर भी जाएंगी। वंदना जी, आप एक महिला हैं, राजनीति में हैं, आप अपना फ्यूचर क्या देखती हैं?
हुई है वही जो राम रची राखा, काहे करे तरक बढ़ावे शाखा।
नहीं, लेकिन खुद कुछ, कुछ नहीं, वो, वो बात ठीक है कि भगवान राम ने जो रचा होगा वो आपके भाग्य में जो लिखा होगा वो आपको मिलेगा, लेकिन खुद का भी कोई एम होगा, कोई टारगेट होगा कि मुझे कम से कम इस लेवल तक तो जाना है।
जो राम ने रच रखा होगा मेरे लिए। मेरा एक ही एम है शेफाली जी कि जिस प्रकार आज मेरे पिताजी और ससुर जी इस दुनिया में नहीं है, लेकिन उनका नाम अमर है। बस जब मैं भी इस संसार को छोड़ूं तो मेरा नाम भी अमर रहे। लोग दस लोग मेरे पीछे अगर मुझे याद करते हैं तो वो मेरा सबसे बड़ा अचीवमेंट है।
कहीं ना कहीं बात आती है जब महिलाओं की आपस में महिलाओं के साथ एक दूसरे का सहयोग और सारी चीजें करने की, तो महिलाओं के संग कंट्रोवर्सी जोड़ के महिलाओं को पछाड़ दिया जाता है, इसको आप कितना उचित समझते हैं?
देखिए, महिलाओं के साथ अगर कोई आ, महिलाओं को गिराने में अगर सबसे ज़्यादा कोई चीज़ कार्य कार्यरत रहती है तो वो रहती है उनके चरित्र पे वार कर दो, तो चरित्र पे वार करके गिरानी।
जी
लेकिन ये बताइए कि बात उन्हीं की होती है जिनमें बात होती है, तो इन सब चीज़ों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। जो महिला स्ट्रांग है, एम्पावर्ड है, उसे इन सब चीज़ों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, वो आगे बढ़ती जाएंगी।
बिल्कुल, मैं वंदना जी की, वंदना जी की एक बात से बहुत सहमत हूँ कि जो बात है उसी में ही कोई बात है, तो नारी शक्ति तो होनी ही चाहिए और कंट्रोवर्सी में फंसा के चीजें गड़बड़ नहीं करनी चाहिए।
अवश्य।
खैर, वंदना जी से हमारी बात यूं ही लगातार जारी रहेगी। फिलहाल वक्त है एक छोटे से ब्रेक का।
अच्छा, मस्ती और मुझसे। कौन कहता है पनीर सीधा साधा होता है?
ये ना तो सीधा है ना सादा।
चटपटा है।
नया Milk Magic healthy cube bites spice infused paneer. खाओ कभी भी कहीं भी। Milk Magic healthy cube bites paneer पे अब मस्ती चढ़ गई।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। हमारे साथ वंदना जी हैं। वंदना जी से महिलाओं को लेकर बात चल रही थी। वंदना जी, महिलाओं पर चर्चा चली रही है, आप राजनीति में हैं, आप bjp की प्रदेश प्रवक्ता हैं, तो वंदना जी अगर पद की बात आए तो आपको अपने लिए कौन सा माकूल पद नजर आता है?
जी। जी। जो संगठन तय कर देगा मेरे लिए, मैं संगठन की कार्यकर्ता हूँ, जो भी पद वो तय करेगा मैं उसे सहर्ष स्वीकार करूँगी। और कार्यकर्ता होना भारतीय जनता पार्टी का सबसे बड़े गौरव की बात है और मैं अभी वर्तमान में वही हूँ।
अच्छा ठीक है, अपन दूसरे तरीके से पूछ लेते हैं। तैंतीस प्रतिशत महिलाओं की बात हो ही रही है और जो सक्रिय राजनीति में महिलाएं हैं, जाहिर सी बात है टिकट लेने के लिए वो दावेदारी करेंगी, तो क्या आपकी दावेदारी रहेगी अगली बार के चुनाव में?
जैसा मैंने आपसे कहा कि हमारे यहाँ संगठन शैली को फॉलो किया जाता है, आपने देखा है इस बार संगठन ने इतने बड़े-बड़े दिग्गजों को चुनाव में उतारा है, तो जो भी पार्टी की लाइन तय कर, पार्टी लाइन तय करेगी मेरे लिए एक कार्यकर्ता के रूप में, वही कार्य मैं करूँगी। मैं सिर्फ अपने संगठन को सर्वोपरि मान-, मानती हूँ और मेरा जो संगठन है वो कार्यकर्ता सर्वोपरि, तो हम लोग एक दूसरे के साथ बैलेंस बना के चलते हैं। जो आदेश पार्टी कर देगी वही मैं करूँगी।
कभी-कभी ऐसा होता है कि हम लोग सक्रियता से बहुत काम कर रहे होते हैं और महिलाओं के संग अधिकतर कुछ ना कुछ ऐसे चांसेस आ जाते हैं कि हमको कुछ डिसीजन लेना पड़ता है, चीजें छोड़नी पड़ती हैं। कभी ऐसा कुछ हुआ तो क्या आप राजनीति छोड़ पाएंगी?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी को मैंने एक राजनीतिक दल के रूप में नहीं स्वीकार किया है। मैं बचपन से संगठन से जुड़ी हुई हूँ। भारतीय जनता पार्टी का जो प्रेम है ना, वो इत-, भारतीय जनता पार्टी से जो प्रेम और लगाव वो मेरा इतना गहरा है कि मैं महाराष्ट्र में भी रहती थी तो भी मैं यहाँ पे देखती रहती थी कि संगठन में क्या चल रहा है। तो वो प्रेम तो कभी नहीं टूट सकता, क्योंकि आज मुझे लगता है मेरे पिताजी का जो भी नाम है, उनके जाने के बाद भी लोग उन्हें याद करते हैं, तो सिर्फ और सिर्फ भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता के रूप में उन्होंने जो कार्य किए हैं, तो भारतीय जनता पार्टी से मेरा प्रेम कभी भी ख़त्म नहीं हो सकता, जीवन पर्यंत ये प्रेम बना रहेगा।
वंदना जी के खून में bjp घुली हुई है, राजनीति घुली हुई है, तो कोई इनको अपने डगर से डगमगाने में कामयाब नहीं हो पाएगा।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
वंदना जी, आ, बात राजनीति की हो रही है, बात आपके परिवार की हो रही है, अभी फिलहाल प्रदेश में चुनाव है, क्या लगता है आपकी पार्टी का जो काम करने का तरीका है और जो चीजें हैं, रिपीट करेगी?
जी। अवश्य रिपीट करेगी। और देखिए, आपने देखा है भारतीय जनता पार्टी को लेकर कांग्रेस बहुत सारे सवाल उठाती आई है कि इतने बड़े-बड़े दिग्गज नेताओं को आपने क्यों उठा, क्यों उतारा मैदान में, कमी पड़ गई नेताओं की। तो कांग्रेस पार्टी ओछी और तुच्छ मानसिकता की राजनीति करती आई है, इसलिए वो संगठन शैली को समझ ही नहीं सकती। आपको पता होगा कि घर में जब कभी कोई कार्यक्रम होता है, आयोजन होता है, तो बड़ों के अनुभवों को उसमें जोड़ा जाता है और उनके अनुभव के अनुसार ही चलती है हमारी हिंदू परंपरा, भारतीय परंपरा।
नहीं वंदना जी, आप जो कह रही हैं वो मैं मानने को तैयार हूँ, लेकिन कहीं ना कहीं ये सवाल तो खड़ा होता है कि जिन्होंने सपने में भी नहीं सोचा था कि अब इस टॉप लेवल की राजनीति करने के बाद विधानसभा का चुनाव दोबारा लड़ना पड़ेगा, उन नेताओं को भी टिकट दिया गया।
हम्म।
तो ये पार्टी लाइन थी, ऐसा इसलिए भी नहीं कहा जा रहा क्योंकि वो लोग खुद झटके में थे, उनको खुद को भरोसा नहीं था कि टिकट मिलेगा।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी में मैंने जैसे आपसे पहले भी कहा और अभी भी कह रही हूँ कि कोई केंद्रीय मंत्री हो, कोई मंत्री हो, विधायक हो, सांसद हो, वो सब होने से पहले सब अपने आप को ज़मीनी स्तर का कार्यकर्ता मानते हैं और जो आदेश हमारी पार्टी तय कर देती है, हमारा संगठन तय कर देता है, फिर कोई उफ भी नहीं करता। यही है भारतीय जनता पार्टी की परंपरा और यही है कारण कि आज जो विश्व की सबसे बड़ी पार्टी के रूप में उभर कर आई है। और एक बार फिर से madhyapradesh में कमल दिवाली मनेगी और भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनेगी। बस आप देखते जाइए, बिगुल बज चुका है शेफाली जी, शंखनाद हो चुका है
बिल्कुल शंखनाद हो चुका है और अब दोनों ही पार्टियां कमर कस चुकी हैं।
और हम जल्द ही उत्सव मनाएंगे। भारतीय जनता पार्टी प्रदेश कार्यालय में विजय उत्सव मनाएंगे। आप भी रहेंगी, मैं भी रहूंगी।
बिल्कुल बिल्कुल। आ, अब वंदना जी कुछ रैपिड क्वेश्चन हो जाए, आ, आपको एक लाइन में, एक शब्द में या एक लाइन में जवाब देना है।
जी
तैयार है?
जी।
narendra modi, अमित शाह, बीडी शर्मा, कमल का फूल,
युग पुरुष, चाणक्य, कुशल नेतृत्व, दिवाली पर खिलेगा,
राजनीति में नारी।
नींव, नींव।
<laughs> सोचना पड़ा क्योंकि कहीं ना कहीं नारी अभी भी पिछड़ी हुई है।
<laughs> नहीं, नींव नहीं। राजनीति की नींव आपने जैसा देखा था, भारतीय जनता पार्टी की नींव हो चाहे कांग्रेस की नींव हो, एक महिला ने रखी थी, एक नारी ने रखी थी। हमारे यहाँ माननीय माननीय राजमाता सिंधिया जी भारतीय जनता पार्टी की नींव रखने वाली महिला हैं और कांग्रेस में इंदिरा गांधी जी का परचम लहराता था। तो नारी तो हमेशा से नींव रखती आई है और रखती रहेगी। और अगली बार जब सदन में गूंजेगी नारी की ललकार तो सदन और भी खिल उठेगा।
बिल्कुल। shivraj singh chouhan,
सरल, सज्जन, सहज,
अगला मुख्यमंत्री।
कमल निशान।
<laughs> वंदना जी को सोचना पड़ा क्योंकि इस बार bjp ने मुख्यमंत्री का चेहरा घोषित नहीं किया है। shivraj singh chouhan को फिर से टिकट हासिल हो गया है। बहुत सारे मुख्यमंत्री के चेहरे आप क्या हैं? आपको नहीं लगता एक मेला लग गया है?
भारतीय जनता पार्टी, जैसे मैंने आपको बताया कि विश्व की सबसे बड़ी पार्टी है शेफाली जी, तो मेला तो यहाँ वैसे भी लगा हुआ है। आपको शायद पता होगा 18 करोड़ कार्यकर्ता हैं हमारे। तो कांग्रेस की तरह नहीं है हम कि मंच पर ही सिमट जाएं हमारे कार्यकर्ता। हम कार्यकर्ता महाकुंभ का आयोजन madhyapradesh में करते हैं, जिसमें 10 लाख से ज़्यादा हमारे कार्यकर्ता एकजुट होते हैं। तो मेला तो हम हमेशा लगाते आए, उत्सव हमेशा मनाते आए हैं। आपने रामायण में सुना होगा, दशरथ जी ने कहा था उत्सव होते रहना चाहिए। तो हमारे संगठन में भी ऐसे उत्सव होते रहते हैं। कांग्रेस को ज़रूर मिर्ची लग जाती है कि ये लोग खाने पीने ये सब चीज़ों में लगे रहते हैं। तो ये उत्सव की परंपरा आज से नहीं है, युगों से चलती आ रही है। सीता जी जब वन में चली गई थी, जब वापसी के लवकुश के जन्म के समय पे जब वो वन में चली गई थी, तो जनता जो थी, जो एक राम राज्य तो स्थापित हो गया था, लेकिन जनता में बड़ा एक दुख का, मातम का माहौल था।
लवकुश के लवकुश के जन्म के
तो रामचंद्र जी ने कहा कि उत्सव होते रहना चाहिए, जनता को खुश करने के लिए उत्सव होते रहना चाहिए। तो रामचंद्र जी ने एक उत्सव का आयोजन किया था जिसमें लवकुश आए थे, शायद आपको याद होगा, हमने रामायण में देखा है। तो उत्सव हमेशा होते रहना चाहिए और भारतीय जनता पार्टी हमेशा उत्सव मनाती रहती है, कभी कार्यकर्ता महाकुंभ के रूप में, कभी हमें हमारी प्रदेश कार्य समिति के रूप में। तो ये तो भारतीय जनता पार्टी की सब परंपरा नहीं है, तो bharat की परंपरा है, सनातन की परंपरा है।
आप आप राजनीति से संबंध रखती हैं, महिलाएं हैं, महिला हैं। अगर समाज में किसी बदलाव की बात करें कि एक बड़ा बदलाव होना चाहिए, तो आप कौन सा एक बड़ा बदलाव समाज में चाहती हैं?
देखिए, सबसे ज़्यादा अगर किसी वर्ग को उठाने की ज़रूरत है तो वो अवश्य महिलाएं ही हैं, क्योंकि देखिए आप जितने भी विकासशील देश देखेंगी, वेस्टर्न कंट्रीज़ देखेंगी, अमेरिका हो या फिर रशिया हो, जितनी भी कंट्रीज़ है वहाँ पे men are equivalent to women, मतलब महिला पुरुष बराबर हैं। तो उस तर्ज पे ले जाने के लिए bharat एक विकासशील देश है और काफ़ी हद तक मोदी जी उसे विश्व पटल पे हमारे bharat का नाम अंकित कर दिया है उन्होंने। जी ट्वेंटी, जो आप जी ट्वेंटी वन भी कह सकते हैं, समिट में उन्होंने हमारा नाम बड़ा रोशन किया है विश्व में। तो bharat को विकासशील से विकसित पर ले जाने के लिए सबसे प्रथम रोल जो खेलें करेंगी वो है हमारी महिलाएं, और जो द्वितीय रोल करेंगे वो है हमारे युवा।
युवाओं के लिए अगर मैं बात कहूँ कि समाज में क्या उनका अब नया एक स्टेप होना चाहिए, युवाओं के लिए क्या खास होना चाहिए?
युवाओं के लिए जैसे आपने देखा अभी सीखो कमाओ योजना आई है, इस तरह की योजनाएं आनी चाहिए, ना कि मानसिक विकलांग बनाने के लिए बेरोजगारी भत्ते जैसी चीज़ आनी चाहिए, जो कांग्रेस पार्टी का हमेशा से प्रोपेगेंडा रहा है कि वो मानसिक विकलांग बनाने के लिए चार हज़ार बेरो-, बेरोजगारी भत्ता इंट्रोड्यूस कर देती है। हमेशा हमें इस तरह की इनोवेटिव आइडियाज़ लाने चाहिए जिससे युवा स्वावलंबी बने। जैसा कि आपको पता होगा, सीखो कमाओ की टैगलाइन भी पता है आपको कि चिड़िया अपने बच्चों को उड़ने के लिए पंख देती है, तो हमें अपने जो युवा हैं उन्हें पंख लगाने हैं और इतने ऊपर तक उन्हें उड़ाना है कि bharat का नाम रोशन कर सकें।
पंख लगाओ। अच्छा, ये ये जो हम सी सीखो कमाओ योजना की बात कर रहे हैं कि किसी को भी बेरोजगारी भत्ता जैसी फ्री की मुफ्त की चीजें नहीं देनी चाहिए, आपको क्या लगता है कि महिलाएं मेहनत नहीं कर सकती? जो लाडली बहना के नाम पे उनको घर बैठे हजार रुपए दिए जा रहे थे, क्या उनको वो प्लेटफॉर्म नहीं दिया जा सकता था कि वो खुद मेहनत से कमाकर एक स्वावलंबन के साथ वो पैसा कमा पाए?
इस पर बहुत सारे स्व सहायता समूह काम कर रहे हैं और स्व सहायता समूहों में हमारी बहनें जुड़ रही हैं। ये तो जो लाडली बहना योजना ये इसलिए लाई गई कि देखिए जो महिलाएं हैं वो अपने छोटे-छोटे खर्चों के लिए टकटकी लगाए अपने पति की तरफ देखती हैं, अपने पिता की तरफ देखती हैं कि हमारा जो रोज़मर्रा का खर्चा, हमारे बच्चों के पेन पेंसिल कॉपी किताब, उनके खुद के जो खर्चे होते हैं, उनके सैनिटेशन से रिलेटेड चीज़ें होती हैं, उन्हें लेना होती है, तो उसके लिए वो अपने परिवार की तरफ जो टकटकी, अपने परिवार के मुखिया की तरफ जो टकटकी लगाए बैठी रहती हैं, तो बस उसे ख़त्म करने के लिए हमने ये लाया है ताकि हमारी बहनों का कुछ एक उनके अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस वाली फीलिंग रहे।
अच्छा वंदना जी, अब हम थोड़ा सा राजनीति या आप bjp की प्रवक्ता हैं, इन सबसे परे हट के बात करें तो आपको क्या लगता है फ्री में अगर दिया जाए तो वो क्या होना चाहिए? आपको नहीं लगता कि फ्री में शिक्षा स्वास्थ्य के अलावा कुछ नहीं दिया जाना चाहिए? अगर यही दोनों चीजें बेहतर तरीके से दे दी जाएं, चाहे वो गरीब हो चाहे अमीर हो, तो शायद गरीबी मिट जाए और मुफ्त की चीजें देने की जरूरत ना पड़े।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी की सरकार तो शिक्षा के लिए, स्वास्थ्य के लिए योजनाएं लाती हैं, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि लाडली बहना और लाडली बहना में जो ये उज्ज्वला योजना और फिर लाडली बहना आवास योजना, इस तरह की भी चीज़ें होनी चाहिए, क्योंकि जो हमारी बहनें हैं अगर उन्हें हम ऊपर लाएंगे, उनका स्तर बढ़ाएंगे, तो अपने आप bharat एक दिन विकासशील से विकसित देश, देश बन जाएगा। तो इसीलिए मुझे लगता है कि इस तरह की योजनाएं तो आनी चाहिए। मेरी जो घर में जो आ, मेरी मेड काम करती है, हज़ार डेढ़ हज़ार बहुत मायने रखते हैं उनके लिए। शेफाली जी जब हज़ार डेढ़ हज़ार उनके खाते में आते हैं तो उनकी जो खुशी होती है उनके चेहरे पे, वो भी तो कमा रही है ना।
बात वहीं पर है वंदना जी कि हजार डेढ़ हजार जो है वाकई में बहुत मायने रखते हैं एक गरीब तबके की महिला के लिए, लेकिन बड़ा दुख होता है कि वो हजार डेढ़ हजार अगर उनका बच्चा बीमार हो जाए तो डॉक्टर की फीस में ही खर्च कर देती है। अगर वो उनको फ्री में मिल गया होता तो वो हजार डेढ़ हजार शायद वो अपने खर्चे के लिए बचा पाती। खैर, वंदना जी से हम बात कर रहे थे राजनीति की, उनकी पर्सनल लाइफ की और महिलाओं के अस्तित्व की।
यूं ही हम आपसे चर्चाओं में मिलते रहेंगे। फिलहाल वंदना जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आप हमारे स्टूडियो में आए।
धन्यवाद शेफाली जी, और द-, dakhalnews का भी बहुत बहुत धन्यवाद जो मुझे ये माध्यम दिया जहाँ से मैं अपनी बातें रख सकूँ। बहुत बहुत धन्यवाद।
आपसे फिर मुलाकात होगी, आप बने रहिए dakhalnews पर।
आप देख रहे हैं dakhalnews.